ईह सारी बाते हम पढ़ने लगें अभी, जैसे वेरियेबलेस हम चिछ एनंदे उस पौецे है जावा स्कूर्मिन पेंधर है तो इक किसमेंन एक समर्ज हो यह ए सब्छाएं, आपको प्रोग्रामिंग जौदीक हो चीज आजेंगे इस पतर। अब इस प्रोग्रामिंग से करना किया है वो अब इसके अगला टॉपिक है वो यह जब हम यह पूरा पढ़ लेंगे ना यहां से यहां तक जब हम पढ़ लेंगे तो अब इस प्रोग्रामिंग को अब इससे करना किया है यह उसके आगे की अब स्टोरी है तो अभी ये तो ये पढ़ने के या बाद, यो मिया कोई भी नहीं है नो जरुता है आपको पढ़ने ये विक्वाच Kung Safe Explorer यह शुद키ंगे तो ये अद्थ लिदू ये आपको ना अब ये एक्सपेक्ड नहीं किरेंगे ये तो चावसंपर्ण करिंगे पिर आपको आपको पता लगता जाएगा कि हम क्या कर रहे हैं, अगर आपका सवाल यह था कि यह पूरा ओवराल चैट बॉर्ट का कोर्स जो है, यह कंपलीट करने के बदे हम क्या करेंगे? तो जी फ्री लांसिंग करेंगे, या आप किसी सौफियर आउज में जॉब करेंगे, पाकिस्तान में बहुत सारे सौफियर आउज इस वक्त खुल चुके हैं, जो चैट बॉर्ट की इसमें पॉजिशन मौजूद हैं, तो आप चैट बॉर्ट डिवेलपर बनने जा रहे हैं, इसमें, अच्छा, तो मेरा खैल है इसमें हो गया जवाव का कोई चीज रह तो नहीं गी, जी, अगला टॉपिक हमारा सरवर है, उसमें इम्लिमेंट करेंगे, साथ-साथ जो एक्सराइज करेंगे, तो देखें, अब अब वो क्या एक्सराइज होंगी, वो मैं अभी कैसे बता हूँ आपको, वो तो पढ़ा ही नहीं है, तो वो क्या एक्सराइज होंगी, वो इंशालला भी थोड़े जरे में पता लगता रहेगा, है ना, अच्छा, यह फंक्शन करके एक चीज होती है, कॉंसेप्ट होता है एक्सराइज होता है, वर्जन एसका, ठीक है, बलके मुझे तो यह वैरियेबल के साथ भी मुझे यह लिखना चाहिए, कि यह सारे एसक्स करके है, क्योंकि हम असल मैं यह नहीं लिखा है, इसलिए जान बूज के, कि आपको यह रियलाइजेशन रहा है, यह देगे ना, जा जायद मुझे फिर इन दोनों के साथ ES6 लिखने की जुरूरत नहीं है, क्योंकि मैं उपर ही हैडिंग पर ही लिख दिया कि सारा ES6 वाला माल बढ़ेंगे है, क्योंकि अभी इस वक्स मौजूद है, मार्केट में तो कोई भी बुक ऐसी नहीं है, जो टोटली ES6 के उपर मब सब्सक्राइब करेंगे हैं, मैं आपको दे देता हूँ, एक हमारे पास है, स्मार्टर वे तू लर्न जावा एस्क्रिप्ट, ठीक है, यह इस बुक का मूँ है, यह मार्केट में अवेलिबल है, लेकिन यह ES5 की बुक है, टोटली ES5 है, अच्छा, और एक ES6 की भी बुक है, एक मिनट वसका नाम भूल रहा हूँ, वह जरा में नाम देख लूँ, यह जो एस फाइफ पर है, सर्स, यह वाली जो मने बताई यह स्मार्टर वे, यह ES5 पर है, यह फंडमेंटल प्जावा, सॉरी, जर करने नाम जो होए हूँ, आधा एकशिट और यह जो नए, वह पता नहीं, जरोटो एकशिपर्ट इस तरह करके कुछ नाम है, दूसरी वाली का वह भूल रहा उूँ, जावास्क्रिप्ट फ्रॉम बिगनल तू प्रोफेशनल यह ना हुआ यह दो बुक्स पढ़ा है जो एज रेफरेंस बता रहा हूं मैं आपको जो टॉपिक्स हैं आप अनों पूपिक्स को मजीद स्टडी कर सकते हैं और आप चाहिए तो ठीक है यह दोनों बुक्स आपको फ्री में अवेलिबल मिल जाएंगा यह यह चिक्स है और यह शीक्स और तो ES5 का काइंड ओफ ये मिक्सचर है, तो इसमें कुछ चीज़ है ES5 वाली है, कुछ चीज़ है ES6 वाली है, लेकिन इन्होंने अच्छी बात ही है, कि इन्होंने मेंचन करते चले हैं साथ साथ ये, कि ये ES5 टॉपिक है, ये ES6 है, तो और ये जरा लेंदी बुक भी है, ये इ ये ES6 प्वल्डर मैंने ये कर दिया, अच्छा, मैं इस पॉइंट पे क्या करता हूँ, एक फोल्डर भी जावास्क्रिप्ट के लिए डेडिकेटड बना लेता हूँ, जावास्क्रिप्ट के लिए एक फोल्डर बना लेता हूँ, 3.ES6, साही है, और ये हलो वल्ड बगईर ठीक है वन हेलो वर्ल्ड हो गया उसके बाद हो जाएगा टू टू वैरियेबल्स अच्छा टू वैरियेबल्स के अंदर में एक इंडेक्स.html बना लेता हूं इंडेक्स.html हो ठीक है ये हेलो वर्ल्ड वाला मैंने उसी तरह से छोड़ दिया जैसे वो था इंडेक्स.html इसके अंदर मैंने बना दिया एक नया फोल्डर कर लिया वैरियेबल्स के नाम से सब लोगों को समझ आ रहा ही किस तरह फोल्डर बन गी है फोल्डर की और्गनाइजेशन को मैंने क्या किया है? चेंज किया है तोलो सा यह वन के अंदर इंडेक्स और जावास्क्रिप्ट यह लग हो गई अब तू के अंदर यह सिर्फ इंडेक्स है यहां पर आया मैं बेसिक हटीमल में यह लिख दी ठीक है एक हेडिंग लेगा देता हूं H1 ES6 variables अच्छा तो हम यह जावास्क्रिप्ट का एक तो हमने console.log hello world बनाना सीख लिए अब यह हम दूसरा टॉपिक पढ़ रहे है जावास्क्रिप्ट का जो हम क्या कर रहे है variables बना रहे है जावास्क्रिप्ट के अंदर variable जो नई वहली जावास्क्रिप्ट है उसमें तरीका किया है let और variable का कोई नाम एक मैं कर देता हूं कि यार my name और equals उसके बाद ठीक है यह variable का मैंने एक मेरी बर्जी का एक नाम रखा है यह कोई भी नाम रख सकते हूं इसके अंदर में अच्छा और equals to करके मैंने लिखती है यह पर लिक ठीक है या भी फिलाल मैं इसमें लग देता हूं यार five ठीक है my name एक variable का नाम है उसके अंदर five रखा वई तो यह यह variable को बनाने का तरीफा है सभी हमारे outline के अंदर में देखता हूं कि हमारे पस number boolean string और array और यह object सभी है तो यह हमने जो variable बनाया है यह किस type का बनाया है number type का जो डिखे, तर निभी तर दूप इर बनाया है ए अच्छा मतलब है जी variable का वर्ट डर डर डज बलाइज अंग्रेजी में वर्ट कशा क्सी उसको कहता है कि जो चेंग हो सकता है ठीक है variable रड निकला हैuft कर ला करने से वर्य करने मतलब है उपर यह नीचे होना इसका मतलब ब है तो हैसे हम कहते है रहा और नीचे मिसाल कि दूर। प्राइस में क्या होती है पैट्रॉल की प्राइस में रोज वेरेशन हो रही है।्टि या तो भी तो नीचे आती है, रोज वेरिएशन one Cow variable का मतलब है कि एक ऐसी चीज जो variable है यानि वो उपर या नीचे हो सकती है यानि कि वो change हो सकती है पेट्रॉल की जो price है वो क्या है एक variable है पेट्रॉल की price vary कर सकती है यानि वेरी अबल है वो सही है अच्छा इसी तरीके से जो पंखे की speed है वो variable है वो vary कर सकती है ठीक है तो हमारे पास यह माई नेम है यह भी क्या है वेरी एबल है और इसके अंदर इस वक्त मैंने current value इसकी set की है 5 ठीक है my name की current value मैंने set की है 5 अच्छा अब इसको अपने ऐसे समझें कि एक box होता है ना box डबा एक box होता है आप imagine करें कि यह variable एक box है और इसके अंदर इस वक्त जो value है वो पांच value मौजूद है ठीक है तो मैं जब भी इस box को खोलूँगा मुझे व वैल्यू पांच नजर आजएगी that's it ठीक है variable इससे जादे कुछ भी नहीं है अच्छा लेट जो है यह keyword है बहुत अच्छा सवाल पूछा अपने लेट जो है वो keyword है देखो programming language के अंदर क्या होता है कि जैसे अंग्रेजी है या उर्दू है या पश्टू है इसके अंदर क्या होता है एक sentence होता है एक sentence जैसे मैं बोलता हूं कि यार आप कहां जा रहे है तो यह एक मैंने जुंबा बोला है where are you going एक जुम्ला बोला है है मैंने तो यह जुम्ला जो मिल के बनता है यह किन चीजों से मिल के बनता है word से मिल के बनता है computer को अपनी कोई बात समझाता हूँ तो मैं उसके अंदर जुम्ला कहता हूँ ना computer यह मैंने कंप्यूटर से एक जुम्ला बोला जासे इस जुम्ले को programming language बको叫 statement इसमने sentence नहीं कहते है इसमने कहते है statement ईधर यह मैंने इक statement लिखी है इसमें लिखा है let my name equals to five, अच्छा तो इसमें ये जो, इसमें जो statement बनता है ना, वो words से मिलके नी बनता है, जैसे sentence तो words से मिलके बनता है, statement की वर्ड से मिलके बनता है, ठीक है, चीज वही है, बस में ज़रा नाम उनोंने ज़रा different किया है, ता कि वो पता लगे कि ये programming की बात ह ये वरना normal sentence में प्रोग्रामिंग में फशाद नहीं रहेगा ना, तो let जो है, वो keyword है, और let का मतलब है कि एक variable बनाना है, जैसे ही programming language को ये नजर आएगा let, वो समझ जाएगा कि एक variable बनने जा रहे है, ठीक है, अच्छा, let के फॉरण बात ये expectation किया होगी उसकी एक नाम ये expectation हो जाएगा, तो ये let देखते ही हो समझ जाएगा, अच्छा, अब let के इलावा कौन मुन से keyword है, वो एक एक करके हम सीखेंगे, अच्छा, तो मैं अभी एक और variable बना लेता हूँ, मैंने का let petrol price price equals to, क्या है वी सब्सक्त, 300, 324, 324 हो गया, सस्ता हो गया, पहले कितना था? अच्छा, बता रहें लेकर पलचियर कोई सस्ता तरह है? यार कुछी अरसे पहले ऐसा था कि मैं अपनी मोटर साइकल की टैंकी फूल करता था साथ सो में फूल हो जाती दिए दिन याद आते हैं वह अब जो साड़े चार अजार में पांचार का नोट दियो उसने पता नहीं मुझे 300 वापिस किया तो भाई पता है चाहर आजार की हो तो मुझे तो ये वाली प्राइस नियाद होती लेकिन ये के भाई चार डबल हो गई है पहले जो भी थी ना कहा 700 कहा साड़े चार अजार अजार दिन भी क्या दिन थे नहीं छोड़ नहीं थी असल में तो आशकल तो तीन दिन होता हूं नहीं तो पता नहीं है पंदरा दिन जान बास्त वह चल रहा है क्योंके ट्राइvling जाहर है तो अचारी खडी रहती है वैसी तो अब देखते हैए तो आप स्वाय तो मेरा लेकिन कम खर्च करने से क्या होता है। यहां पर आप बड़ा मिसा करता हूँ, अपर बाई का अपनी गलक बाद होती है, कहीं भी निगल जाओ, यह जा वो जाूँ अपनी दिने आए? यहां पर टाइम इसल में नहीं होता ना? मैं सुबह सुबह तो यहां जाता, फिर मैं रात तक जाताँ मैं बिस्थर पर होती हूं सीधER तो पर सुबह आजताू अदॉपर यहां तो तो यहां पर टाइम वह वहरा-गर्धी वहला जो आज रात के बादंग है,कल मेरा दिन है तो आज रात हावारा गर्डी है यह सामने शेंडल में लुड़ंप जो मैंने आप नियुक्त प्राइस जो जो ए वह क्या हो गई है इस वक्त right now 324 हो गई है अच्छा अब मैंने क्या करना है मैं इसको स्क्रीन पर प्रिंट करवाने की कोशिश करता हूँ इसको मैं क्या करवा देता हूँ क्योंकि स्क्रीन पर प्रिंट करवाना तो Hello World में सीख चुके थे वो तो आता है मैं कैसे होता है, कौन बताएगा, console.log, ठीक है, अच्छा, एक चीज में और बताना भूल गया, आपको ये statement, जो है न, उसके last में ये statement terminator कहते हैं, ये line terminator भी कहते हैं, ये हम लगाते हैं, ये हम लगाते हैं, जावा स्क्रिप्ट के अंदर ये line terminator जो है, वो optional होता है, लेकिन मेरी क्योंके आदत है, तो मैं लगा देता हूँ, लगा देना ही बहतर है, ठीक है, line terminator लगा देना बहतर है, तो line terminator इसलिए मैं हर जगा लगाता जा रहा हूँ, अगर नहीं भी लगाऊंगा, न, code सही चलेगा, ये जावा स्क्रिप के अंदर ऑप्शनल है, हाँ, ये भी बड़ अच्छा सवाल पूछा आपने, तो एक तो ये बात हो गई, कि ये statement मैंने आपको बता दिया, ये पूरा जुमला जो है, इसको एक statement कहते हैं, ये मैंने computer से ये जुमला कहा है, computer से मैंने statement कही है, ये मिलके बनती है, keyword से, और last में, हर statement के last में, statement terminator लगा होता है, अच्छा ये जो मैंने नाम रखा है, ये variable का नाम, ये मेरी मर्जी का नाम है, ठीक है, मैं इसमें कोई भी नाम रख सकता था, ठीक है, और ये सही चलता है, अच्छा लेकिन मैंने जो नाम रखा है, इसके अंदर कुछ limitations भी हैं, जैसे कि ये नाम, नमबर से आपको खुदी थोड़े थोड़े दिनों में पता लगते रहेंगे, ये क्या चक कर रहें, अच्छा इसी तरीके से मैंने जो my or name है, इसके बीच में space नहीं दे सकता है, इसके नाम में space नहीं हो सकता, ठीक है, तो मैं क्या अगर सकता हूँ my name मुझे ऐसे लिखना अच्छा अब दोस्त ने का कि या ये बीच में आपने जो capital किया इसका क्या मकसद है, ये इसलिए किया है, इससे ना readability थोड़ी सी बढ़ जाती है, ठीक है, मिसाल के तोर पे अगर मैं या पर लिख देता हूँ, कि भाई, अब इसको आप पढ़ें, मुश्किल है पढ़ने सभी है, अच्छा अब इसकी एक readability थी, अच्छा अब यहां तो मैं एक और line लिखता हूँ, इसी तरह, तो कहीं न कहीं जो यह नीचे वाली जो line है न, इसकी जो readability थोड़ी सी ज़ादा है, अच्छा तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं naming convention, ठीक है, इसको कहते हैं camel case naming convention, अच्छा convention क्या चीज़ होती है, convention यह होता है कि दो लोगों ने आपस में वैसे ही decide किया है, कि हम इस तरह करेंगे, ठीक है कोई rule नहीं है, ना भी follow करेंगे तो कोई बस में हैं या किसी में भी हैं और सामने से भी एक गाड़ी आ गई, अच्छा तो अब convention यहां पर किया है, दो ड्राइवर्स ने आपस में यह वैसे दोनों को असानी से निकल जाएंगे, अगर यह पहले से decided नहीं होता, तो वो क्या होता, वो किसी ना किसी तरह का signal देना पड़ता उसको, या तो आवाज निजाल को बोलना पड़ता है, इधर हो जा तू, या उधर हो जा तू, मैं इधर से जाओंगा, कुछ बोलना पड़ अधरी ती कहीं कुछ हुआ था, यह ड्राइवर्स ने आपस में decide कर लिया कि हमने अपने left पर होना है, यह अपने left पर हो जाएगा, वो अपने left हो जाएगा, कानी हतम हो गई, that's it, ठीक है, इस तरह और भी बहुत सारे छोटे-छोटे conventions हमारे जिन्दगी में चल रहे होता ह जो मैं पता होता है, ठीक है, तो यह एक तरह का naming convention है, अगर आप name को इस तरह लिख देंगा तो ठीक है, नहीं लिखेंगा तो भी आपका code सही चलेगा, among the developers उन्होंने decide किया है कि इस तरह होना चाहिए, ठीक है, तो convention हमने सीख लिया कि क्या चीज़ होती है, और naming convention, यह नाम का जो कोहान होता है, वो कुछ इसी तरह का दिखता है, ठीक है, यह आप देखें, camel case, तो camel case जो नहीं इस निजबत से इसको कहता है, क्योंकि यह camel की तरह लगता है, अच्छा, इसके इलावा भी कुछ cases होते है, this is not the only naming convention, यह है snake case, कि इस पेस जहां पे होगा नो, उसकी होगा, यह है kebab case, kebab case में बीच में क्या होता है, डैश होता है, ठीक है, कबाब case कहते हैं, लेकिन javascript के अंदर, जो most popular है, वो camel case है, जावा सक्रिप्ट के अंदर, most popular है, camel case है, ठीक है, यह देखें, यह तने सारे cases है, proper case, title case, upper case, medic case, lower case, यह बहुत सारे cases है, लेकिन हमने उन सब को नहीं देखना हमने देखना सिर्फ कैमल केस को किस तरह से लिखा जाता है कि जी हर वर्ड का जो शुरू वाला वर्ड है से पेट्रॉल इस दब फर्स्ट वर्ड वो तो सीधा सीधा होगा और स्मॉल में होगा उसके बाद जितने भी वर्ड आएंगे ना उन सब क्या यह पेट्रॉल की प्राइस को चलो मैंने यहां पर प्रिंट करवाना है मैंने का क्या यार पैट्रॉल प्राइस अच्छा और यह पेट्रॉल प्राइस को मैंने कॉंसोल डॉर्ड लॉग की उपर लगा दिया तो यह प्रिंट हो जाएगा मैंने यहां पर रीफ्रेश किया यह तो वह एलो वर्ल्ड वाला खुलागा है ना इसको बंद करते हैं इसको नया दुबारा कॉपी पाथ और यहां पर आगे इसको चलाते हैं ठीक है यह सिक्स वैरियेबल्स सभी है यह 324 यह पेट्रॉल की प्राइस क्या हो गई यहां पर प्रिंट हो गई मेरे बास ठीक हो गया जवरदस्त हो गया अच्छा अब यह बात याद रखें कि जावा स्क्रिप्ट के अंदर जो वैरियेबल का नाम होता है वो केस सेंसिटिव होता है जावा स्क्रिप्ट के अंदर वैरियेवल का जो नाम होता है वो क्या होता है के सेंसिटिव होता है मिसाल के तोर पे अगर आपने पेट्रॉल का यह पी इसमॉल लिखा था और यहां पर आगा आप लिख देंगे कैपिटल तो यह काम नहीं करेगा ठीक है इसमॉल पी से जो पेट्रॉल है वो अलग वैरियेवल है और कैपिटल पी से अगर कोई पेट्रॉल में बना देता हूं तो देट वुड बी अनधर वैरियेवल ठीक है अभी तो अभी कैपिटल पी से कोई मौजूद नहीं है तो यह मुझे क्या बोलेगा यह मुझे कहानी खतम कर दी तो हमने समझ लिया कि एक case sensitive होता है अगर small piece से बनाया है तो small piece से ही इसको लिखना पड़ेगा अच्छा इस point पर हमने क्या कुछ सीख लिया है इस point पर हमने एक तो सबसे पहले Hello World में के console सीखा था पिछले इसमें topic में और इस topic में हमने यह सीख लिया है कि एक variable बनता कैसे है उस variable को बनाते वए keyword होता है, naming convention होता है उसकी एक value होती है, line terminator होता है इस पूरे को एक statement कहते है ठीक है, और फिर उस variable को बनाने के बाद हमने उसको screen पर print भी करवा लिया यह दो काम हमने करवा लिया है ठीक है अच्छा, अब मैंने क्या करना है अगला काम यह variable क्योंके variable है vary कर सकता ही है तो यह कब करेगा vary, मैं करवाँगा इसको vary मैंने बोला कि यार, petrol price हाँ बई, क्या होने वाली है petrol price कर देते हैं, चलो, 290 करवा दिया है 305 बनेंगे 305 बनेंगे सभी है, 305 अच्छा, 290 होता है न जब तो ऐसा लगता है, 290 नहीं होगा 305 होता है, तो ऐसा लगता है, हो जाएगा क्योंके 290 तो पहले था न तो जहां पर पहले था, वहां तो तक तो नहीं लिखे जाते हैं, उससे थोड़ा उपर है 305 इस रियलिस्टिक फिगर, ऐसे मतलब साइकोलोजिकली, 305 लगता है क्यार हो जाएगा, उमीद आ जाती है अच्छानिकली को देखके न ऐसे नाउमीदी सी होती है, यह तो नहीं हाता है आजकल गॉल्ड गिर रहे है, गिर रहे है एक लक्स, दो लक्स नीची आगे असल में हमारे पास जो बंदे है ना गोल्ड पे चापे पड़ रहे हैं आज कल पता है ना इसी वज़ा से वो गोल्ड अगर हम पैसे को कनवर्ट कर लेंगे ना तो वहारा पैसा सेफ हो जाएगा अब गोल्ड हमारे से कौन लेगे जाएगा गोल्ड तो हमारी मिल्कियत है अब पता नहीं ड्योघन गोल्ड निकलें उन्ञें लग के लिएन अब होता है एक एक है लृड है और शोटा साँ और टना हो यह कोता है अभर आप जिसे ग्लास है और लोहा है और यह ग्लास है और थे अलमनय में इन सब में भार होता है गोल्ड, यह अगर इतना बड़ा ब्लॉक का ब्लॉक होगा तो इतने वाड़े लोहे के ब्लॉक से ज्यादा भारी होगा वह गोल्ड is the most heaviest तया धाई कोना होता है लोहे से तो तो भाई उन्होंने सारा सील किया थैले में डालो और रहा चलो भाई अब मिलेंगे गोल्ट में तो लोगों लगता था कि गोल्ड हमारा ना गोल्ड में अगर कनवर्ट कर लेंगे हम तो शायद पैसा सेफ हो जाए हमारा लेकिन सेफ वेफ कुछ भी नहीं होगा अचा करते यह की न्युकाज़ कर लेते हैं कि यह वागी कम हो गया के नहीं होगया यह क्यां रिम तो आगवां यह पैठ्रोल की प्राइबल को वह आड़ा कि लुख लोगिन दिए हश apresentया है ओप उप लिएम जाया हो जिक सनल होगे तो तो पैट्रॉल की प्राइस को यह प्राइस तो खेर नहीं हुए कम मेरे वैरियेबल की वैल्यू जो हो चेंज हो गई है अच्छा तो मैंने का कि जी कॉंसोल डॉर्ट लॉग अगेन और अगेन मैंने क्या कर दिया यहां पर मैंने यहां पर प्राइस को प्रिंट करवा दिया ठीक है यहां भी प्रिंट करवाया और ठीक है आच यह मैं लिखनार हुआ यह लिखना है षिसको मैं चाहता हूँ कि वक्ती तोर पे वह ना चले उसको आज़ा जावा क्या जाए गार्ट करता हूं एसा डबल स्लेश लगा जो ठीक है फिर यहां पर धाना चाहिए तो इसको यह जाबस करेंट कर रहा है तो यह गर दिया मैं इसको काई कके बाए इसको आप Javascript रा इता करें सब इससे जब आपका कोड कोई दूसरा डेवालपर पड़े तो इसको data मिलें तो विश्मुध ने भॉड होता है आप ने कोई अशी चीज़ लिखि到底 जो जरा से नॉर्मल चीजों से हटके है, ठीक है, कोई ऐसा function लिखा है, जिसमें कोई weird खिसम की चीज होती है, तो आप वो comment में लिख देते हैं, कि यार इस फंक्शन को जो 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 इसी तरह रहने देना है, क्योंकि इसको जब हम सही करते हैं, तो जो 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 आपने क्यों बनाया है, यार दाने के लिए, ताकि जब आप खुद, या कोई दूसरा developer जब उस code को पढ़े, तो उसको वो पता लगता रहे क्या चीज़ किसली होई है, तो मैंने का कि इस जगा पर print होना चाहिए 324 और इस जगा पर print होना चाहिए 305, ठीक है, अब दोस्त ने का कि यार यह तो दोनों जगा तो एक ही variable प्रिंट हो हो है, तो यहां पर दोनों जगा जब एक ही variable तो एक ही बात print होनी चाहिए, इसका जवाब है नहीं, यह variable है, यह इस जगा पर जब था line number 14 में, इसकी value क्या थी, 324 थी, line number 17 में जब इसको मैंने print किया, तो जब भी यह variable में मैं इस तरह से बोलता हूँ, कि क्या कर दो, petrol price या variable का नाम बोलता हूँ, और equals to करके नई value उसको देता हूँ, तो पुरानी value को क्या कर देता है, वैनिश कर देता है, खतम कर देता है, और उसकी जगा नई value रख देता है, इस डे डेजन बैटर क्या थी, ठीक है, इ नहादा line number 19 में इसकी variable की जो variation होई है इसके अंदर, इस variable में जो changes की है मैंने, वो इसमें क्योंकि हो गया है, तो अब इसकी value line number 19 में 305 हो चुकी है, अब 305 होने के बाद जब जब लाइन number 22 में, इसको जब मैं again print करवाता हूं उसी variable को तो अब उसकी value क्या है, changes है, ठीक है, कर लेकिन अगली जगह पे 305 होगी है इसको मैं जरा इस तरफ कर देता हूँ ठीक है लाइन नमबर 17 से जो कॉंसोल आया उसमें 304 है लाइन नमबर 22 से जो कॉंसोल आया उसमें 305 है तुर अ को अक। यहां यहां रोफ लिएड़ी है कुषा करने राइजस करके उसने नहीं रॉड Pirate अफ् utan नुए को अच्छ हो उसका और फिर्षो एसको इसा ते और एक सूप हो गया करना। इसको इस तरह से मेजन करें कि अप पेट्रॉल की प्राइस आज आप नोट किए प्ञिडए और अपने कागस में अची सब्सक्राइब कहजा रही बैलले होती बेलें बेलें के इसके अगले दिन होता है आपका ठीक है और एक पिर मंथली क्लोजिंग बैलन्स होता है आपका अब यूज नहीं होता है अलर्ट जो ब्लॉकिंग कोड़ इसलिए उसको यूज नहीं करते हैं ठीक है यह फर्क है यह 6 के अंदर हम यह 6 में यह 5 में उसको वैसे नॉट रेकिमेंडेट था इसको इसको इस्टेटिक नहीं कहते हैं इसको हम कहते हैं इस्ट्रिक्टली टाइप्ट लेंग्विज इसको एक होता है टाइप वैरियेबल अचा जावा स्क्रिप्ट के अंदर नंबर का जो वैरियेबल नंबर का वो ऑल-in-one एक्षिए ठीक है और इसको डाइनमिक टाइपिंग आप कह सकते हैं और यह अल-इन-वन ए इस नंबर के अंदर आप वैरिये बगैर पॉइंट वा बिट का जो है ना फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होता है ठीक है by default ठीक है 64 बिट का यह फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होता है यह इसको आप कहलें कि 64 बिट कितना हो गया आर्ट बाइट हो गया ना आर्ट बाइट का फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होता है जिसको यह बात समझ नहीं है यह वो इसको इक्नोर करें मैंने जस्तिन के लिए यह बात बताईए जो जिनका बैक्राउंड है अचा कितने लोग यहां पे बाइदवे ऐसे हैं जिनका जिन्नोंने कोई न कोई प्रो यह बहुत पढ़ी है पहले जावास्क्रिप्ट एग्जैक्ली अचा तकरीवन यह हमारे पास तादाद है 20 परसंड के राउंड है अचा कितने लोग ऐसे हैं जिनको जावास्क्रिप्ट अच्छे से आती है अपने प्रॉपर मतलब कम्प्लीट पढ़ाए जावास्क्रिप अच्छा किने जाव की जावा स्क्रिप्ट किये कोई जॉब बगैर कि लिए जावास्क्रिप्ट को जोगता है जिनों में कम्पलीट यावास्क्रिप्ट टॉड आफ दो घ्लिकार ज जो बाकि के 20 अनि-चैडल पीनर जो बहुपर शोड़ अटिय मैं hat Спасибо को अण शन आहि जब हैं जब देखिन की अच्छावा के लिए जाब ऑफ यह बिदो को आधार कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने प्रोग्रामिंग लेंगविज का नाम ही पहली दफा सुनना है मतलब नाम कोई प्रोग्रामिंग लाइविज कोई भी नहीं एक्सपीडियेंस किया अच्छा यह मारे पास यह एक दो तीन चार पाँ छे साथ आट नो दस बारा तेरा लोग है तर्वी नहीं सही है असल तो मेरा टार्गेट जो है वो यही है कि जो बिल्कुल बिगनर है तो दो तीन साल में जावा स्रिप में अच्छी खासी चेंज़ आगी है अच्छा एक तो यह सीन है अच्छा दूसरा यह कि फिर जिस बंदे ने पढ़ाया है ना तेंकि इस्टूटेंट को असल में यह नहीं पता होता है कि यार जो मुझे बात पढ़ाई जा रही है वो क्या स बेढ़ाया तो जब तक आप प्रफेशनली इसको फिर प्रैक्टिस नीं करते आपको कभी यह पता भी नहीं लगता कि आपके साथ हुआ कि यहां तो नहीं हम मैंने तो आपसे करवाना है काम मैंने तो आप से यहीं पर काम करवाना इधरी तो आप जब वो फंस जाएंगे आप नहीं कर पाएंगा वो खुदी पता लग जाएगा कितने पानी में हो ठीक है ना तो छोटी-छोटी सबसे पहला अभी आपको असाइमेंट जो मिलेगा नहीं नेक्स लास में वो दोंगा वो मिलेगा कैलकुलेटर है कि दो नंबर को प्लस करके स्क्रीन पर प्रेंट करव तो अभी आप इसको प्रैक्टेस करने शुरू कर दें जो मैंने आपको पूरी इंस्ट्रक्शन दे दिये है वो र左 कोई चेंज करवाना भी सीख ली तो यही तीन काम होते हैं तो तो कम्प्लीट हो गया अच्छा अब नंबर के लावा जावा स्क्रेट में टोटल यहां पर जो मने आउट लाइन में यह मैंशन भी हुआ है कि एक नंबर टाइप का है एक स्ट्रिंग टाइप का वैरियाबल है तो जा जरा स्ट्रिंग टाइप को भी हम देख लेते हैं थोड़ सही है तो हमारे पास मैं वैरियेबल के अंदर ना सर्फ नंबर को स्टोर कर सकता हूँ बलके मैं टेक्स्ट डेटा को भी स्टोर कर सकता हूँ और इसको टेक्निकली क्या कहते हैं इसको कहते हैं स्ट्रिंग इस्ट्रिंग वैसे अंग्रेजी में किसी इसको कहते है तो यहां पर हो इता हो MacER oh है he तार दागे की तर दागे को कहते हैं स्ट्रेन्ग ठीक है तो यहां पीफ्रूंग का मतलब है नA वह भी फान इस यह स्ट्री बिए है सिए आप समझ लें हाँ जैसे तस्विह होती है उसके अंदर मोतियां होती है तो अक्चली यह क्या है किस तरह से खाएं पर्मिप और अच्छली में जब करेंगे किस तरह से ही तो इस तरह से यहाँ मतलब यह वही वहला स्टुरंग है अच्छा लेकिन अब ये क्या हो चुका है एक terminology की हैसिए इक्तियार कर चुका है terminology की हैसिए इसकी ठीक है string is a terminology जिसका मतलब क्या होता है कि text data जो है उसको string कहते हैं ठीक है programming languages के अंदर अच्छा तक्रीबन जो हमने number variable पढ़ा यह हम क्योंके बार बार में आपको यह बात बता रहा हूं यह हम क्या पढ़ रहे है programming fundamentals पढ़ रहे हैं तो यह जो हमने number type का variable पढ़ा number type का variable हर programming language में हो गई होगा लाजमी होगा लिखने का तरीका शायद let की जगा कुछ और लेट की जगा जैसे c language में होता है int होता है तो इसमें let है तो यह फर्क हो सकता है लिखने का तरीका की वर्ड फर क्योंके जार है दूसरी लैंग्वेज है अब मिसाल के दोर पे अर्दू में जो कहते हैं हम मिसाल के दोर पे कहते हैं कि यार कहा जा रहे हो तो अब पश्टों में तो वर्ड इसके लिए अलग है न कि वही चरता जाई तो यह वर्ड इसके लिए अलग है लेकिन दोनों में यह पूछा जा सकता है कि कहा जा रहे हो इन दोनों languages में ये पूछा जा सकता है कि कहां जा रहे हो, अब कोई ऐसी language हो जिसमें आप ये पूछी नहीं सकते है कहां जा रहे हो, इसके लिए कोई word ही ना हो, ठीक है ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो number variable जो है वो हर programming language में होगा, लिखने का तरीका अलग हो सकता है, जबान अलग हो सकती है, लेकिन ये काम जरूर होगा, इसी तरह ये string वाला variable है, string वाला variable भी हर programming language में हो गई होगा, ऐसा नहीं हो सकता है कि ना हो, ठीक है, तो ये हमने programming fundamental अभी cover कर रहे हैं, सारा का सारा, तो ये सारा का सारा जो item है ना, ये जो programming fundamental में, ये सारा का सारा item ये है, कि ये हर programming language में ये हो गई होगा, ऐसा हो ये नहीं सकता कि ये ना हो, इसके बगर programming language ही अधूरी है, अगर इनम से कोई चीज ना हो, तो लहाजा हम जो ये बात पढ़ रहे हैं, आपने इसको बहुत गोर से पढ़ना है, और जब ये हम पढ़ लेंगे, तो हम असल में लेंगे जाती हो, तो उससे वो दूसरी भी सीख जाता है, डिक्शनरी ले ले लेता है, ट्रांसलेशन ले लेता है, तो वो दूसरी भी सीख जाता है, ठीक है, लेकिन जो सबसे पहला जो बच्चा सीखता है, जो पहली दफा जो बच्चा सीखता है, वो असल में लेंगे न तो इसी तरह पे भी मिस होता है उनका तो फिलहाल अभी फंडमेंटल के अंदर वो निया आता है तो फिलहाल अभी फंडमेंटल तो कवर करें फिर हम देखते हैं कि क्या करने तो वो अर्बी क्या बोलते हैं उनसे पाकिस्तान नहीं बोले जाता है बोलते हैं पाकिस्तान तो वो उनके लेंगविज में पे नहीं है एक तो अच्छा चे भी नहीं है उन्होंने ना पे बोला ना चे बोला तो उनकी जुबान पर चड़ता भी नहीं है उनकी जुबान पर उनकी जुबान इवाल्व इस तरह हो गई है, उनकी आदत ही नहीं है, पे बोलने की तो उनसे बोला भी नहीं जाता है, सही है, पिर इसी तरह हमारे यह जर्मन है जो, आप जर्मन को मूवी देखेंगे न, तो बोलेगा, I am the king of the world, डीन ही होता हो रहा, वल्द बोलता है, रश लोरी क्या होता है, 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 लोरी क्या होता पाकिस्तानी इंडिया दोनों की बात हो रही है वह जब यूएसे वगरा जाते ना तो अंग्रेजी जो हम बोलते हैं अच्छा यह मुझे कभी बोलते हुए महसूस नहीं हुआ लेकिन मैं भी उसी तरह बोलता हूं हम भी ना हर चीज के आगे लगाते हैं हम भी हर चीज के आगे लगाते हैं वो एक फ्लफी है कोमेडियन वह सही मजाग औराता है हमारा अधियर जो कराची वाले हैं जहादा अभी आब है अभी मतलब बिद्रहों है उसको क्या बोलता है इस पोकेन एक्सप्रेशन जैसे यहां पर यहां पर क्या बोलते हैं से किसी को जैसे बोफ्ट है ечना जैसे QAG मतलब पाटब लुक्त है बोटे हानी तीखा लिखा तो है वो रेस्टरॉंट में तीखा लिखा हो होता है सब जग़े अच्छा टिकका तेक्का जबने रेखने नहीं हर्वर्ट में जबने तो अलग होती है जबसे पुशल सर्गी सबार तो एसको जबा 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 अच्छा तो हम क्या बात कर रहे हैं तो हम क्या बात कर रहे हैं हाँ मैं यह बात कर रहे हैं कि हर programming language में जैसे नंबर वरा variable बनेगा तो सही और यह स्ट्रिंग वरा variable बनेगा भी जरूर बनेगा लेकिन उसको बनाने का तरीका शायद थोड़ा अलग हो सकता है ठीक है जैसे हमने देखा कि डिफरेंट जुबानों में एक ही बात को बोलने के लिए अलग-अलग words है इसी तरह एक ही इस्ट्रिंग वेरिवल को बनाने के लिए अलग-अलग programming language में अलग-अलग keyword हो सकते हैं लेकिन यह बनेगा जरूर तो हमने यह सीखा है कि अगर आप once आप JavaScript जो मैं पढ़ा रहा हूं आपको यह programming fundamental अगर आप यह अच्छे से पढ़ लेते हैं तो असल में आपको दुनिया की हर programming language आ जाएगी ठीक है कोई एक language का fundamental आपने पढ़ लिया तो सब आजाएगा अच्छा अच्छा मैंने क्या बना दिया एक बना दिया माई नेम के नाम से अच्छा अब इसको मैं क्या करता हूं यह जो पेट्रॉल प्रेंट करवाया था न मैंने पेट्रॉल हटा देता हूं इसमें माई ने इसमें प्रेंट करवा देता हूं और दर्म्यान में क्या बोलता हूं आके मैं मैं कहता हूं कि यहां पर एक नाम बनाया इस्ट्रेंग कॉंसोल में प्रेंट करवाया तो क्या प्रेंट हो जाएगा मलीक सही है फिर मैंने चेंज कर दिया कि माई नेम इक्वल्स टू इंजमा ठीक है उर्धू वाला नाम लगा दिया मैंने है यह इंगली वाला नाम है अच्छा फिर उसको दुबारा प्रेंट करवाया तो यहां जो प्रेंट आएगा लाइन नमबर एठाइरा से उसमें मली क Лिखा लाइन नमबर 22 से जो प्रेंट आएगा उसमें क्योंकि अब वैल्यू चेंज हो चुकी है इसकी तो वैल्यू चेंज करके प्रेंट कर देगा सहीजी असान है इसको रिफ्रेश करता हूं मलीक और इंसमाम मलीक ठीक है एक इंग्लिश नाम आगिया गुर्दू नाम आगिया य उनन अग क्या इसको बोलते है जारव फ्रेंकन शो जिर लिघ तो फिर इंसे नाम पूछो ना जब वह बुछते हूं ऑट लूनसर फ़नी होते ना being dassey करते शिरू को बलते हमि कॉनसर नाम इतम लोग अं रिख सा लिए तो एक इन्लिश नाम रुस्ते होना है और नंने एक एक तरफ चाइनी बिरिधा कर्ण। इनक ग्लिष मारने के ऑनीस कर्क्त। लोग सब्सक्राइस. लोग मभी फाइस にb atención है। जैसे अदसे एक अमारी दोस्त इस अरभ हुआ। अब मरियाना लिंज वोड़ा है ईया इंगलीश नाम है बने गया वह चाइनिस नाम हम यह झियू नाम कुछ करके बोता है तो चाइनीस नाम हम तु केहरा है यह ब़के बडबा ज recognition जानां तो जैसे इमार हnovे λέढ खा बीबिस्त तो कोई नाम ठाब लंबच वर्बश्ड़ा है जब ही तुमने रखा तुमनों के लिए लग टाम है। तो उन से मैंने सीखा मैंने का इसका मतलब है कि हमें भी अब इन जमाम वर्ड ऐसा यह नहीं चड़ता वह गोरों के मुझे तो अब मैं इन से नाम अलग करें लूग के लिकार अलग कर लो चुप करें अचा तो इतफा किये खेए मलीक जो इंग्लिश में नाम होता है तो अभ मैं गोरों को नाम बताता हूं मलीक और जुब नीचे काी फुल नाम है तो मलीक साही है तो अब सौचना शुरू करो के आपने अपने प्लीश नाम क्या रखना प्रिट्र Kita सब लोग क्योंकर गोरों के साथ काम तो करना है गोरों को बेचनी है वेबसाइट बना बनागे और चैट बार बनागे तो अभी से सोचना शुरू कर दो कि इंग्लिश नाम आपने कौन सा रखना है अपना ठीक है नाम से मुड़ा मुतासिर होते है वही गोरे यानि एवन हमा अगर कोई बन्दा हो ना अगर मिसाल के दोर पर कोई गोरा है अब उससे मैं बात कर रहा हूं तो फो अगर बता देने के यार मेरा नाम है मुहमद आडम तो हम एक दम वो तेना ले मुहमद तू तो मुसल्मान निकला अगर आगे से वह में ज़रा एक इंप्रेशन पड़त को तो एकदम उसके कान खड़े जंगड़े पश्तों यहां पर का रही है तो वह एकदम अपनाहियत फील होती है बावजूद इसके कि वह यहां पर आपस में लड़ रहे हैं एक दूसरे को गोलिया मार रहे होता है आपस में लड़ाई होती है जो वो उदर जाएगे आपने अपने लीडर को गाली देते हैं मुदल तो वह उर्दू पोल रहा है आपनाहियत हो जाती है अ अच्छा तो हमने आज की डेट में क्या सीख लिया हमने दो तरहा के variable को बनाना सीख लिया change करना सीख लिया और print करवाना सीख लिया है यह जो value है ना string value इसمة ऍस्पेस लेकिन वेरियबल के नाम में नहीं दे सकता हूँ लेकिन वेरियबल के नाम में नहीं दे सकता हूँ लेकिन यह तो पूरा जुमला होगा नहीं यह आपर के बही इन्जमाम मलीक is a software developer, ठीक है? यह शब्र्ट में, आपर भी इन्जमाम में दे सकता है। अब यह लेट तो चलो फिर भी सही है लेकिन इस तरह है कि आड़ी जड़ी-सपैलिंग इसमें बहुता है। तो हम आम कीबोर्ट करते हैं, कीबोर्ट में । öर्ट कमपलीट है शिक्रेज को ईडिए ते इक नस्क kाल ऐ ना। मिसाल के तौरप जैसाइं की अ chicos एा उन एंच लिखें हो inquennate थी कॉंसोल ना। ऐस़ा और किया है लेक्कॉमें आप मेगा कटना शिक्रेक्द है। तो आज की क्लास को हम यही तक रखते हैं, नेक्स क्लास में जब हमारी मुलागात होगी तो हम क्या करेंगे, इससे आगे की कहानी को स्टडी करेंगे, यानि के हम क्या पढ़ेंगे, बूलियन और नमबर के टाइप का वैरियबल तो हमने देख लिया है, नमबर और करेंगे, यारे थोड़ी बाद में पढ़ेंगे, पहले ज़रा प्लस माइनस को हम देख लेंगे, ठीक है, क्योंके नमबर पढ़ लिया है, तो प्लस माइनस फॉरन करवा लेता है, और छोटी सी कैलकुलेटर गया है, इंशालला हम अगली क्लास में, सैटरडे वाले जब मि आज नी चेक किया, अब वो मैं सैटरडे को चेक करूंगा, तो वो असाइमेंट आपके वास इस्टिल मौजूद है, ठीक है जी, इंशालला मिलते हैं फिर, बाई